स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे डेली क्विज के जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। First question is regarding the ballast water के पर्सपेक्टिव से है। Ballast Water के रिगार्डिंग में जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको आपको यहाँ पे चूज करना है। तो स्टूडेंट्स, क्या हमारे हाउस होल्ड से निकलने वाला जो वेस्ट वाटर है जिसको कि हम Ballast Water के रूप से जाना करते हैं, तो आप देखिए कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उनसे जिस वाटर को रिलीज किया जाता है, जिसको कि रूटीन बेसिस पे ओशियंस के अंदर रिलीज किया जाता है, तो क्या उस वाटर को हम यहाँ पे Ballast Water के रूप से जाना करते हैं? तो स्टूडेंट, सेकंड स्टेटमेंट भी यहाँ पे इनकरेक्ट है। और आप देखिए कि न्यूक्लियर पावर प्लांट के रिगार्डिंग में जो वेस्ट वाटर को रिलीज किया गया रिसेंटली जापान के द्वारा 2011 के समय जापान के अंदर जो सुनामी का जो क्राइसिस है वो क्रिएट हुआ था, और उस सुनामी के क्राइसिस के बाद में आप देखिए कि फुकुशिमा नाम का एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है जापान के वहाँ पे, जिसके वाटर को रिसेंटली रिलीज किया गया था जापान के द्वारा ओशियन के अंदर में। स्टूडेंट्स, वाटर के रिलीज के बाद में काफ़ी सारे कंट्रीज के द्वारा जापान का जो सी फूड है जो एक्सपोर्ट किया जाता है जापान के द्वारा, उसके ऊपर बैन है वो भी लगाया गया था। जापान के जो पॉलिटिकल लीडर हैं उनके द्वारा पब्लिक डोमेन के अंदर में आप देखिए कि उस वेस्ट वाटर को जहाँ पे रिलीज किया गया वहाँ से एक फिश है उसको ईट करके दिखाया गया था पब्लिक डोमेन के अंदर में कि ओशियन का जो स्पीसीज है उनके ऊपर इम्पैक्ट है वो नहीं देखने के लिए मिलेगा। उस वेस्ट वाटर को ट्रीट करने के बाद ही रिलीज किया गया ओशियन के अंदर में। तो जो सेकंड स्टेटमेंट है न्यूक्लियर पावर प्लांट के वेस्ट वाटर के रिगार्डिंग में, वो भी यहाँ पे Ballast Water को नहीं डिफाइन करता है। थर्ड, अगर हम बात करें हमारा जो ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग का जो प्रैक्टिस है, तो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज के अंदर में डिफरेंट डिफरेंट नेम से आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान है जहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई एरिया है, तो वहाँ पे जिस वाटर हार्वेस्टिंग का जो टेक्निक को यूज किया जाता है तो क्या उसको हम Ballast Water के रूप से जाना करते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग का जो टेक्निक के बारे में डिस्कस करें तो आप देखिए कि जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख से लेकर आपको तमिलनाडु का जो एरिया है वहाँ पे आपको हर एक जगह पे डिफरेंट वे के अंदर में वाटर का जो हार्वेस्टिंग का जो टेक्निक है वो देखने के लिए मिलता है। बिहार के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि आहार पाइन नाम का एक ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग का प्रैक्टिस है उसको यूज किया जाता था। कहीं पे आप देखिए कि जो टंका कॉन्सेप्ट है उसको यूज किया जाएगा, कहीं पे जो पाना कॉन्सेप्ट है, बावड़ी का जो कॉन्सेप्ट है उसको भी यूज किया जाता है। हमारे जो नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं वहाँ पे आपको डिफरेंट वे के अंदर देखने के लिए मिलता है। तो ट्रेडिशनल वाटर हार्वेस्टिंग का जो प्रैक्टिस है उसको भी Ballast Water के रूप से नहीं जाना करते हैं। स्टूडेंट्स, Ballast Water बेसिकली वो पानी हुआ करता है जो शिप का जो स्टाफ है उसके द्वारा शिप का जो बैलेंस है उसको इस्टेब्लिश करने के रिगार्डिंग में कभी-कभी ओशियन जो सी का वाटर है उसको यूज किया जाता है शिप के अंदर बैलेंस है या जो शिप का जो पानी के अंदर इमर्जन है उसके रिगार्डिंग में। तो उसी पानी को यहाँ पे जो Ballast Water के रूप से जाना करते हैं शिप के बैलेंस के पर्सपेक्टिव से। आप देखिए कि इस वाटर का जो प्रॉब्लम है वो क्या है। वहाँ पे जो शिप के स्टाफ के द्वारा ओशियन के अंदर में सी वाटर को यूज किया गया। लेटर फेज के अंदर में आप देखिए कि पोर्ट एरिया के अंदर में उस सी वाटर को रिलीज कर दिया जाएगा और इसकी वजह से काफ़ी बार जो invasive species हैं, ऐसी स्पीसीज जिनके द्वारा वहाँ पे जो लोकल स्पीसीज है उनको आउट नंबर के अंदर कर दिया जाएगा और इन्वेजिव जो स्पीसीज है उनके जो नंबर्स हैं वो इंक्रीज होंगे। तो आप देखिए कि ये बेसिकली आपको Ecological पर्सपेक्टिव से इसका जो इम्पैक्ट है वो देखने के लिए मिलेगा। Ballast Water के रिगार्डिंग में 2017 के समय में आप देखिए कि इसके रिगार्डिंग में कन्वेंशन है उसको भी लाया गया था। इंडिया के द्वारा उस कन्वेंशन को नहीं रेटिफाई किया गया है, ये आपको पता होना चाहिए। तो इंडिया के अंदर में आप देखिए कि पोर्ट एरियाज के अंदर में जो डिफरेंट डिफरेंट शिप्स हैं उनको यहाँ पे जो इंस्पेक्शन है वो नहीं किया जा सकता है उनके Ballast Water के रिगार्डिंग में। अगर हम डिस्कस करें स्टूडेंट्स ऑस्ट्रेलिया के पर्सपेक्टिव से तो आप देखिए कि ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट, ग्रेट बैरियर रीफ का एरिया है, ग्रेट बैरियर जो रीफ का एरिया है, वहाँ पे काफ़ी सारी invasive species के जो नंबर्स है वो इंक्रीज हुए थे। उसके बाद में ऑस्ट्रेलिया के द्वारा 2017 का जो Ballast Water के रिगार्डिंग में कन्वेंशन है उसको साइन किया गया और उसके साइन के बाद में आप देखिए कि उनके द्वारा वहाँ पे जो शिप का जो इस वाटर है उसके रिलीज के रिगार्डिंग में जो इंस्पेक्शन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा ऑस्ट्रेलिया के जो पोर्ट्स हैं वहाँ पे। तो this is all the information related to the Ballast Water के रिगार्डिंग में कि ओशन के अंदर में जब शिप्स के अंदर में आप देखिए कि गुड्स है या कार्गो है वो नहीं है तो उस समय में बैलेंस को इस्टेब्लिश करने के रिगार्डिंग में कुछ minimum minimum level of water है जिसको कि शिप स्टाफ के द्वारा सी के एरिया से लिया जाता है और जिससे कि बैलेंस सेटअप हो सके उसके ट्रेवल के रिगार्डिंग में, उसी पानी को हम Ballast Water के नाम से जाना करते हैं। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें तो आपको यहाँ पे स्टेट लिस्ट के कुछ सब्जेक्ट्स हैं वो बताए गए हैं और इनमें से कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो फंक्शनल नहीं करते हैं Delhi Legislative Assembly के अंडर में। तो स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए एनसीटी एक्ट के बारे में। आप देखिए कि 69 जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है उसके थ्रू जो एनसीटी एक्ट है उसको इस्टेब्लिश किया गया था। किस कमीशन का जो रिकमेंडेशन है उसके बाद में इस एक्ट को इस्टेब्लिश किया गया। आप देखिए कि किस कमेटी के द्वारा रिकमेंड किया गया उसके बाद में जो ये एक्ट है उसका इस्टेब्लिशमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। दिल्ली जो कि यूनियन टेरिटरी है वहाँ पे जो Legislative Assembly है उसको सेटअप किया गया था। तीन ऐसे एरियाज हैं, तीन ऐसे एरियाज कौन-कौन से हैं आप देखिए कि पुलिस आपको एक एरिया देखने के लिए मिलता है। पुलिस के अलावा स्टूडेंट्स लैंड है, ज़मीन का जो एरिया है, और इसके अलावा स्टूडेंट जो पब्लिक ऑर्डर है। पुलिस है, लैंड है और पब्लिक ऑर्डर है, ये तीन ऐसे एरियाज हैं जिसके अंदर जो दिल्ली का जो Legislative Assembly है उसका आप देखिए कि उसके डोमेन के अंदर आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, स्टेट लिस्ट के अंदर होने के बाद में भी। तो स्टूडेंट्स अगर हम प्रिजन के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें, प्रिजन तो बेसिकली आप देखिए कि स्टेट लिस्ट का ही पार्ट है, तो ये आपको स्टेट लिस्ट के अंदर में देखने के लिए मिलता है और यहाँ पे जो थ्री एक्सेप्शन है उसका भी पार्ट नहीं है। कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो नहीं है, जिसके अंदर आपको जो पुलिस है वो राइट है, यहाँ पे पुलिस आप देखिए कि नहीं है Legislative Assembly के, जो Legislative Assembly है उसके डोमेन के अंदर में। माइंस एंड मिनरल्स का जो एक्टिविटी है वो अलाउ है, माइंस एंड मिनरल्स का जो एक्टिविटी है वो अलाउ है, तो वन सब्जेक्ट है जो कि आपको स्टेट लिस्ट के अंदर होते हुए भी Delhi Legislative Assembly के अंडर में नहीं देखने के लिए मिलेगा, वो है पुलिस यहाँ पे। स्टूडेंट्स माइंस एंड मिनरल्स के रिगार्डिंग में रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक जजमेंट भी डिलीवर किया गया था कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, जहाँ पे Legislative Assembly है, जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उनके द्वारा आप देखिए कि बेसिकली माइंस एंड मिनरल्स के रिगार्डिंग में जो टैक्सेशन का जो प्रोसेस है उसी के रिगार्डिंग में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक जजमेंट दिया गया था। प्रिजन के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें, इंडिया के अंदर में जो प्रिजन्स हैं उनका सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा डिटोरिएटिंग कंडीशन के अंदर में है। आप देखिए कि प्रिजन्स के रिगार्डिंग में एक आपको अमितवा रॉय पैनल है वो देखने के लिए मिलता है। और प्रिजन के पर्सपेक्टिव से UPSC के द्वारा भी प्रीलिम्स के अंदर में काफ़ी बार जो क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। प्रिजन स्टेट लिस्ट के अंदर में है, सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा डैमेजिंग है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा एक मैनुअल है उसको रिलीज़ किया गया था। वो मैनुअल बेसिकली सभी प्रिजन्स के अंदर में जो यूनिफॉर्म सिस्टम है उसको इस्टेब्लिश करने के रिगार्डिंग में है। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें Diamond के पर्सपेक्टिव से है। आप देखिए कि Diamond के रिगार्डिंग में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्या ये एक सॉलिड फॉर्म के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। सॉलिड फॉर्म के अंदर एक एलिमेंट है कार्बन का बेसिकली Diamond. तो स्टूडेंट जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। सेकंड अगर हम बात करें रफ Diamond के पर्सपेक्टिव से है कि रफ Diamond का जो ट्रेड एंड प्रोडक्शन है, जो ट्रेड एंड प्रोडक्शन है अगर उसको आपको कैरी आउट करना है तो एक सर्टिफिकेशन सिस्टम है जो कि Diamond का जो काउंसिल है उसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था। आप देखिए कुछ सर्टिफिकेशन सिस्टम को हम किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेशन स्कीम के नाम से जाना करते हैं। तो ये जो सर्टिफिकेशन है वो ज़रूरी है रफ Diamond का जो प्रोडक्शन एंड ट्रेड है उसके रिगार्डिंग में। Diamond का जो काउंसिल है उसके द्वारा इस सर्टिफिकेशन सिस्टम को इस्टेब्लिश किया गया था। इंडिया के पर्सपेक्टिव से है थर्ड स्टेटमेंट की वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट सेंटर है Diamond का जो कटिंग एंड पॉलिशिंग के रिगार्डिंग में वो आपको इंडिया के अंदर देखने के लिए मिलेगा।
आप देखिए कि स्टूडेंट्स इंडिया के अंदर में आपको Diamond का जो प्रोडक्शन है, इंडिया के अंदर आपको Diamond का प्रोडक्शन कहाँ पे देखने के लिए मिलता है? मध्य प्रदेश का जो पन्ना है वहाँ पे आपको Diamond का प्रोडक्शन देखने के लिए मिलेगा। पर वो काफ़ी कम नंबर्स के अंदर में है, नंबर्स काफ़ी कम है, बट इंडिया का जो सूरत है, गुजरात के अंदर जो सूरत है, जहाँ पे 1907 का जो कांग्रेस सेशन भी हुआ था, आप देखिए कि जिसमें कांग्रेस के अंदर डिवाइड है वो क्रिएट होगा। इंडिया के अंदर सूरत के अंदर वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट आपको इंडस्ट्री है वो देखने के लिए मिलता है Diamond का जो कटिंग के रिगार्डिंग में, Diamond का जो पॉलिशिंग है उसके पर्सपेक्टिव से। तो स्टूडेंट्स ये Diamond के पर्सपेक्टिव से था जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। आप देखिए कि ऑल थ्री स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हैं, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है सी। Diamond के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए कि जो रफ Diamond है या जो Diamond का जो प्रोडक्शन है वो आपको रसिया के वहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। इंडिया के द्वारा भी रसिया से ही जो डायमंड्स है उनका इंपोर्ट किया जाता है, बट आप देखिए कि जी सेवन कंट्रीज़ के द्वारा Diamond के पर्सपेक्टिव से जो रसिया से जो Diamond आते हैं उनके अगेंस्ट में कुछ बैन है वो लगाया गया। उसके बाद में इंडिया का जो सूरत है वहाँ पे Diamond का जो इंडस्ट्री है उसका आपको लिटिल बिट आप देखिए कि रिसेशन का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिलेगा। तो तीनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट है यहाँ पे Diamond के पर्सपेक्टिव से। Central Bureau of Investigation जो आप देखिए कि काफ़ी बार केसेस के इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग में आपको देखने के लिए मिलता है। तो Central Bureau of Investigation का जो इस्टेब्लिशमेंट है किस कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप देखिए कि 1962 के समय में प्रिवेंशन ऑफ करप्शन के रिगार्डिंग में के Santhanam Committee है उसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। के Santhanam Committee के ही रिकमेंडेशन के बाद में CBI को इस्टेब्लिश किया गया। किस एक्ट के थ्रू इसको इस्टेब्लिश किया गया? Delhi special police establishment act 1946 का। ये जो एक्ट है वर्ल्ड वॉर सेकेंड के समय में ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के द्वारा लाया गया था करप्शन के जो केसेज हैं उन्हीं के इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग में, और उसी एक्ट के अंडर में CBI को इस्टेब्लिश किया गया। CBI के बारे में आप देखिए कि एक जनरल कंसेंट का जो कॉन्सेप्ट है वो भी हुआ करता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा section six A of the Delhi special police establishment act के थ्रू में जो जनरल कंसेंट है वो ग्रांट किया जाता है सिक्स मंथ के बेसिस पे। और आप देखिए कि अगर जनरल कंसेंट नहीं दिया गया है स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा तो CBI के द्वारा इन्वेस्टिगेशन किया जा सकता है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसी केस के पर्सपेक्टिव से CBI को जो केस है इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग में हैंड ओवर कर दिया जाए। यूटीज़ के अंदर में जो जनरल कंसेंट है उसका रिक्वायरमेंट नहीं है। यूटीज़ के अंदर इन्वेस्टिगेशन करने के रिगार्डिंग में जो जनरल कंसेंट है उसका रिक्वायरमेंट नहीं है।
अब आपके लिए यहाँ पे एक होमवर्क है। होमवर्क आपके लिए ये है कि जो CBI है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर में है या किस डिपार्टमेंट के अंदर में है। क्या मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में ये इंस्टीट्यूशन आपको देखने के लिए मिलेगा या department of personnel and training के अंडर में है, तो ये आपको जानकारी होना चाहिए। आप देखिए कि ऑप्शन के अंदर में जो अदर कमिटी कमीशंस के बारे में मेंशन किया गया है उनके बारे में अगर हम डिस्कस करें, सरकारिया कमीशन है 1988 के समय ये कमीशन आपको देखने के लिए मिलेगा इंटर स्टेट काउंसिल के रिगार्डिंग में। जो इंटर स्टेट काउंसिल है या स्टेट स्टेट्स का या इंटर स्टेट सेंटर स्टेट का जो कोऑपरेशन है उसके रिगार्डिंग में। बालकृष्णन कमेटी है, बालकृष्णन कमेटी 1987 के समय कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। और आप देखिए कि दिल्ली के अंदर में जो एनसीटी का जो एक्ट है, नेशनल कैपिटल टेरिटरी का जो एक्ट है, उसको उसी के थ्रू इस्टेब्लिश किया गया इस कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद में। गाडगिल कमेटी के बारे में अगर हम डिस्कस करें, गाडगिल कमीशन के बारे में, तो Ecological पर्सपेक्टिव से है गाडगिल का जो कमीशन है और वेस्टर्न घाट के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। UPSC के द्वारा गाडगिल कमीशन के ही रिगार्डिंग में 2016 का जो प्रीलिम्स का पेपर है उसके अंदर जो क्वेश्चंस है वो पूछे गए थे। और आप देखिए कि जो माधव गाडगिल हैं उनके ही उनके द्वारा रिकमेंड किया गया था वेस्टर्न घाट को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जा सकता है। रिसेंटली वायनाड के अंदर में, केरल का जो वायनाड है वहाँ पे लैंडस्लाइड का जो सिचुएशन क्रिएट हुआ, तो आप देखिए कि लैंडस्लाइड के उस इंसिडेंट के बाद में गाडगिल कमीशन के द्वारा जिस तरीके से Ecological जो सेंसिटिव एरियाज़ को डेजिग्नेट करने के बारे में डिस्कस किया गया था, वो सभी आपको जो टॉपिक्स हैं वो न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलेगा। वेस्टर्न घाट कौन-कौन से स्टेट्स के अंदर में है ये आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, ये आपका होमवर्क है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि Thadou है, Thadou के अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे पा-, पैत है और हमार है। ये आपको कुछ कम्युनिटीज हैं जो कि किस पार्ट ऑफ हमारे कंट्री के किस हिस्से के अंदर आपको देखने के लिए मिलती हैं। तो आप देखिए कि Thar desert का जो एरिया है, Thar desert का जो एरिया है जो कि वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान के अंदर है, वहाँ पे आपको ये जो हमार कम्युनिटी है इसके बारे में आपने ज़रूर से सुना होगा। आप देखिए कि मणिपुर के वहाँ पे इंसिडेंट्स हैं, मणिपुर के वहाँ पे आपको ये जो कम्युनिटी है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। इन दोनों कम्युनिटीज़ के द्वारा अपना जो सेपरेट आइडेंटिटी है उसके बारे में डिस्कस किया गया कि हमको जो जो, अ, कम्युनिटी है उसके साथ में नहीं ऐड किया जाए, हमारा डिफरेंट आइडेंटिटी है उसके पर्सपेक्टिव से आपको न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि लद्दाख का जो हाईलैंड्स का एरिया है वहाँ पे भी इनका प्रेजेंस नहीं है। जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं जिसके अंदर मणिपुर के अंदर इनका प्रेजेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। और Theri desert के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि तमिलनाडु के अंदर ये डेजर्ट आपको देखने के लिए मिलता है। एक स्मॉल सा एरिया है Theri desert का एरिया जो कि आपको कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, तमिलनाडु के वहाँ पे।
Thar desert कहाँ है? वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान, कुछ पार्ट आपको गुजरात के वहाँ पे भी देखने के लिए मिलता है। और आप देखिए कि कुछ पार्ट इसका पाकिस्तान के अंदर भी सिचुएटेड है। तो ये Thar desert के अंदर भी नहीं है, हमारे लद्दाख के हाईलैंड्स के अंदर भी नहीं है, Theni डेजर्ट जो कि कहाँ पे है, तमिलनाडु के वहाँ पे भी नहीं है। नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं, मणिपुर जहाँ पे कम्युनिटीज आपको पाई जा पाई जाती हैं। और आप देखिए कि आपको मणिपुर के बारे में जब भी हम डिस्कस करते हैं तो मणिपुरी जो लैंग्वेज है, मणिपुरी जो लैंग्वेज है जिसके बारे में UPSC के द्वारा क्वेश्चन भी पूछा गया था प्रीलिम्स के पेपर के अंदर में, तो मणिपुरी है कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, ये जो थ्री लैंग्वेज है इनको एक साथ एज ए शेड्यूल लैंग्वेज के रूप से ऐड किया गया था। मणिपुरी डांस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए क्या क्लासिकल डांस है या आप देखिए कि फोक डांस है। तो this is all information related to the आज का जो हमारा क्विज है उसके पर्सपेक्टिव से है। जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए, उसको राइट डाउन कीजिए। तो thank you students, thank you very much.